यहीं बागे क्योंकि हम लोगा समय निकलता जा रहा है देखे मेरा दारी दूरी भी पग गया अब अदमी गरजवन बहुत प्रेसर में हम लोगो उभी रहते हैं गरजवन पर चलते और ऐसा समय आ रहा है कि लगता है कि हम लोगा आत्मात्याना कर ले जैसे इस्तीती हो गया हम लोगा पुछ अभी अर्थी ऐसे भी होंगे कि जिनकी शादियां रुग गई है नौकरी मा होने के करद जी बिल्कुल बिल्कुल रुग गई है वही सब लेकर जो न्यू एंसियल और ओल्ड एंसियल लेकर जो मैटर फसा हुआ है उसी के सिलसले में हम लोग बात करने के लिए आए हैं हमशकार मैं अभी शेख आप देख रहें एंविसी 24 न्यूज बिये सिसी इंटरस्तर ये बहाली को लेकर लगातार अभी हर्थी आकरोशिद दिख रहें आपको हम बता दे कि वीते दिनों इन लोग की कॉंसलिंग होई थी उसके बाद ये मामला कोर्ट में चला गया कुछ अवियर्थी आब इस शी के उनसे हम बात करें क्या नाम हुआ मीथीलेस कुमार हम जमुऊ से आए हैं यसी कि आभी हर्थी हैं जी बिहार इससी को बहें आप लोग का मामला हम लोग का मामला अभी न्यूंस इल के मामला हाई कोट में चला गया है तो हम आयोग से यही अनुरोद करें कि जल से जल हम लोग का जोइनिंग के प्रोसेस के परकिरिया शुरू करें और लेट करने से हम लोग का दिमागी हालत खराब हो रहा और यह परकिरिया भावनात्माक रूप से आयोग ले लिखित रूप जो है उसको हंटा के भावनात्माक रूप से परकिरिय आगे करें क्योंकि हम लोग कद्दार नहीं है देश का ही अगर आयोग पुना चेक करेगा नौकरी लेने के बाद भी फिर भी हम लोग एबी सी ही रहेंगा जो एसी है एसी ही रहेगा जो जेनराल हो जेनराल ही रहेगा इसलिए लिखित और इसको छोड़के अपना कुछ हुआ है और ये करीब आठ साल होने जा रहा है आठ साल हो गया है और ये मामला हाई कोट में गया है इसकी सुनवाई आठ फरवरी की होनी है और हम लोग यही मांगे कि जो एन्सीयल मुद्दा हो बड़ा मुद्दा नहीं है इसको सरकार को भी समझना चाहिए और आयोग को कोई संग्यान में लेना चाहिए और ये सब लेते हुए मेरिट बनाया हम लोग का जोइनिंग करा है जल सजल यही मांगे क्योंके इसा ही हम लोग का समय निकलता जा रहा है देखें मेरा दारी होरी भी पक गया अब आदमी गरजीवन बहुत प्रेसर में हम लोग को भी रहत कुछ अभी अड़्थी ऐसे भी होंगे कि जिनकी शादियां रुप गई है नौकरी ना होने के करणा जी बिल्कुल बिल्कुल रुप गई है यहीं बगल में मेरे दोस्त हैं नहीं का होने वाला था साधी तकिन गई है यह आजब बोलते पास के लोग क्या बोलते हैं आस- आयोग आठ साल से वेकेंसी इतना दिन तक अगर कोई वेकेंसी चलता है तो उस देश को सरकार को समझना सोचना चाहिए कि भाई मतलब सोचने वाली बात है और भी सरकार बिल्कुल देख सकते हैं आठ साल से इनकी वेकेंसी लटकाई गई है कुछ और भी अर्थी और है अपना नाम बताईएगा रंजन को और मेरा नाम है जो हम पटना सही है पटना सही है कॉंसलिंग हो गई बहाली नहीं हो रही है क्या कह है मेरा कहना है कि आयोग को यह सब साफ करके हमें डिपार्टमेंट कर देना चाहिए उसके बाद डिपार्टमेंट अपने तरीके से सब कुछ जांच परताल करके हमें अस्थाई रूप से पर्मनेंट कर दिया जाए लेसी संदीब सौरब जी के पास आये थे क्या कहा गया इहां से हम बात कर रहे हैं उनसे बात होने के बाद क्या मेंटर होता है उन्होंने बोलें कि हम इसको विदान सवाहं में फिर से उठाया जाए उनका तो अभी केस कर दिया है ता पटना हाई कोट अब उस पे क्या संगान लेती है तो उनका अपना मत होगा इसमें तो हमको कुछ जानकारी नहीं है कि क्या आ गए इसका बात हो रहा है बिल्कुल देख सकते हैं BCC इंटरस्तर ये बहाली निकली थी बित्य दिनों जो अभियर्थी थे उनकी कॉंसलिंग होई थी आपकों बता दे कि 13120 लमसम अभियर्थी हैं और कॉंसलिंग होने के बाद अभी तक इन लोगों की बहाली जो है उरोग दिगए एक कोट में केस चल करें बहुत-बहुत धन्यवाद को